हलो दो तो कैसे हो आपका स्वागत है तुरिपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं काफी महतवपून कोशन पेपर आया है फीजिकल एजुकेशन यारी देखा जाया है तो सारी शिख्षा जो हमारे समख्ष को पह पर कोशन पेपर आया है Δ. ये काफी महतवन계 करना है और ये सारे question जो होंगे काफी महत्व रखेंगे हर एक question को समझना है और exam की तयारी करना है इसमें हम question को analyze करेंगे समझेंगे और विचार करेंगी और सबसे महत्व पूर्ण बात रहेगी कि ये आपको Hindi English दोनों बच्चों के लिए रहेगा देखा जाए तो ये सब्दों का यहां पहुत ही महत्व रहेगा तो इसे लिए आपके समक्ष सब्दों को ही प्रेजेंट करेगा जो काफी महत्व पूर्ण रहेगा तो देखते हैं हमारा question क्या यहां पर the question here point out the physiological factor for strength you know that question is very interesting point out a physiological factor for strength the answer here strength is the ability of the body to work against that is strength and has a varied subtype such as a maximum strength and explosive strength and a strength hindrance etc that's important here there is a various subtypes are such as a maximum strength the maximum extent explosive strength and strength hindrance each has a different types of exercise intensity and duration so physiological factors vary there is a exercise this type types here exercise intensity and duration of so physical physiological factors vary here different sport required a different amount of strength you know that different sport required a different amount of strength and according to that a mixture of the slow twitch fiber and the fast twitch fiber is needed generally in all the strength related sport where a sudden burst of energy is required sudden burst of energy required high percentage of fast twitch fiber is required here that's important here देखिये यहां पर कोशन जो आया है कहता है तागत के लिए सारीरी कारक बताईए तागत के लिए सारीरी कारक कौन से हो सकती है कोशन यहां पर काफी मेहां पर काफी महत्पून है कि तागत के लिए सरीरी कारक तो देखा जाए तागत सरीर की परतिरोद की खिलाफ काम करने की च्छमता होती है और इसके विभीन उपकर परकार भी हो सकते हैं जैसे तागत, बिस्पोटक तागत, तागत सहन सकतियादी देखा जाए तो कोई भी अगर आप कारे करते हो तो आप अपने तागत जितने भी सरीरी में तागत होती है उतनी लगाते हो और आपके सरीर के जो परतिरोदक च्छमता होती है वो सहन सिलता को दिविवुक्त को और अधितम तागत को दर्षाटा है कि कोई लियदर काड़े करते हैं तो सबसे मेहत्पुर्ण बात होती है अगर सहन्सिल्था नहीं होगी थो और वह काड़े को आप भली भाती करने में सक्षम नहीं हो पाओगी यह बात तो समझते हो ना भी कोई व्यक्ति तभी तक काड़े कर सकता है जब जितना वो सह सकता है तो यही बात यहां पताने कोशिश किया जारा कि तागत के लिए सब्सक्राइब कारक कौन कौन से हो सकती है तो तागत के लिए सब्सक्राइब करते हो हर तरह के छमता आपका विकास होता है कोई विक्ती जो होते हैं अपने मसल्स पावर को बहा रहे होते हैं कोई अपनी स्टेमिना को बहा रहा होता है देखते हो बच्चे सुबा सुबा जो दोरने जाते हैं तो अपने दोर की स्टेमिना को बहा रहे होते हैं कोई अपना बोडी मसल्स को बहा रहे होते हैं तो यही अलग-अलग मात्रा में पांगत की अवशकता होती हैं जैसे मैंने बिक बताया आपको जैसा速 आप खेलते हो वे से आपको तागत की अवशकता होती हैं फिर तकtechnic से एक दोए स्पेल की रवाय जाता है स्टार्टिंग का उसके वाद उनको ब्रेक दे दी जाती है और स्पिनर को ले लिया जाता है स्पिनर में जो होती है उसमें तागत की अधिक अवशक्ता हमें पढ़ती है तो देखा जाए तो अलग अलग खेलों के लिए अलग मात्रा मे तागत की अवशकता होती है और उसके अनुसार दीमी गती वाले फाइवर और तेजेगा हमारे सरीह में कितने जो है फाइवर तरीयची कितने है और तेजेगा छाएक पूण है बात आता है आप तौर पर तागस से संबंधित सभी खेलों में जहां अचानक उर्जा के विस्पोटक की अवशक्ता होती है, तेट चिकोटी फाइवर की उच्छे पर्थिसत की अवशक्ता होती, देखिए कई खेलें ऐसे होते हैं जिसमें बहुत ही हमें पावर की जरुवत परती है और इसे हम बिस्पोटक सक्ती कहती हैं कहते हैं यह बिस्पोटक सक्ती का मतलब होता है कि अचानक हमें इतने शक्तियों की अवर्शकता है माल लीजे हम दौर कर रहे हैं कोई बैक्ति पसितनी नहीं होगी लेकिन जो धीरे चल रहा है स्टेमिना के साथ चल रहा है वो उसको जीत लेगा तो इसे विस्पोटक सकती कहते हैं इसी को स्टेमिना कहते हैं क्योंकि अगर आप स्टेमिना के साथ जा रहे हो तो आप जरूर जीत जाओगी लेकिन अगर आप विस्पोट सकती लगाता है लेकिन देखिए देखते हो लास्ट में कितने अधिकेट भी गिरने लग जाती है जो है बंदा बहुत जल्दी ठक जाता है और गलती करने की चांसेश भी बढ़ जाता है तो यहीं बात यहां पर बात आता है अगर इसके लिए हमें सदारन रूप चाहिए तो आपको कोशन समझ में आया तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए और यह जरूरी एक्जाइम पॉइंट वीव से इसको अच्छे से समझिए और अपने कोपी पर नोट डाउन कीजिए ठीक है हम अगले क्वेशन मिलेंगे इसलिए बने रहे तिरपान से अज़े और जितना हो सके शेयर कीजिए पहली बार में चनल पर आयो पहली बीडियो देख रहे हो समझ में आ रहा है अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी परकार प्राप्ट होता रहे दोस्तों सोचना नहीं है विचार न करना है अभी तिरप झाल झाल